Hello friends, welcome back to on channel creative Pooja. Creative Pooja में फिर से आपका स्वागत है। तो देखा जाता है हम बिगनर्स को ये साइड की स्लिट फोल्ड करने में काफ़ी दिक्कत आती है या झोल आ जाता है, फिनिशिंग नहीं आती है। तो उसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हुए ये वीडियो मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ। इस वीडियो में जो ट्रिक मैंने आपको बताने जा रही हूँ वो ट्रिक अगर आप फॉलो करेंगे तो आपकी भी स्लिट बहुत ही ईजीली और परफेक्टली फिनिशिंग के साथ में फोल्ड हो पाएगी। तो उसके लिए चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ। तो देखिए सबसे पहले नीचे का जो फोल्ड है वो इजीली हम हमसे हो जाता है, तो आपको नीचे से फोल्ड कर लेना है। और साइड से स्लिट को फोल्ड करने में जो परेशानी आती है उसको सॉल्व करने के लिए हम तरीका बताते हैं। तो देखिए यहाँ पर यहाँ तक हमने फिटिंग की सिलाई की हुई है। तो इस फिटिंग की सिलाई के बाद में हमने देखना है कि यहाँ से सवा इंच के करीब हमने यहाँ पर मार्जिन एक्स्ट्रा लिया होता है, तो वहाँ पर हम इसको मार्क कर लेंगे, पूरा नीचे तक सवा इंच ले लेंगे पूरा। और इसको ऊपर वाली जो हमारी फिटिंग की जो सिलाई है उससे मैच कर लेना है। तो इस तरह से सीधी लाइन हमने खींच लेनी खींच लेनी है। ये स्केल से मैंने खींच ली थी, ये डार्क करके मैंने आपको आपको दिखाई है। तो इस तरह से यहाँ पर आ जाते हैं हम मशीन पर। ये जो हमने लाइन खींची है इसके ऊपर हमने लगाना है कच्चा टाका। जी हाँ, बड़ा टाका इसमें आपको लगाना है। देखिए कितने आराम से इजीली हमें बिना किसी जल्दबाजी के बहुत आराम से हमें ये कच्चे स्टिचिंग यहाँ पर कर लेनी है, जो भी हमने मार्किंग की है उसके ऊपर। तो देखिए मैं एक हाथ से इसको खींचती जा रही हूँ ताकि लंबा टाका इसमें आए। आपको बिल्कुल बड़ा टाका अपनी मशीन में जो सबसे बड़ा टाका होता है वो आपको यहाँ पर लगाना है। तो इस तरह से कच्चा टाका लगाने के बाद में इसको हमने इस तरह से खोल लेना है। देखिए दोनों तरफ से अगर आप फोल्ड कर लेंगे तो नहीं होगा, हमें एक साइड पहले कंप्लीट करनी होगी, देन हम दूसरी तरफ ये प्रोसीजर करेंगे। तो इस तरह से खोल लेना है। अब इसको सिलाई करने के बाद में दोनों पार्ट्स को यहाँ पर हमें नाखून मार लेना है ताकि ये अच्छे से बैठ जाए। तो इस तरह से नाखून मारने के बाद में ऊपर देखिए जो हमारी फिटिंग की सिलाई थी वहाँ पर हमने देख करके मार्क कर लेना है। ये देखिए फिटिंग की सिलाई यहाँ तक थी हमारी, तो यहाँ पर हम इसको मार्क कर लेंगे ताकि हमें फोल्ड करने का आइडिया रहे कि कहाँ तक फोल्ड करना है। तो इस तरह से देखिए हम इसको यहाँ पर इस तरह से फोल्ड करेंगे, यहाँ से पूरा यहाँ से शुरू करेंगे और पूरा जहाँ तक हमने मार्किंग की है वहाँ तक लेके जाना है। इस तरह से पूरा हम लेकर के आएंगे ऊपर तक और यहाँ तक देखिए जहाँ तक हमने मार्क की है, और यहाँ से हम वापस घुमा लेंगे और यहाँ से फिर हमें फोल्ड करते हुए वापस आना है। तो चलिए हम इस काम को कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम फोल्ड करेंगे तो आप अगर तुरपाई करने वाले हैं तो आपको कच्ची स्टिचिंग करनी है, और अगर आप पक्की सिलाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर टाका छोटा कर लेना है। तो इस तरह से यहाँ पर मैं पक्की सिलाई करने जा रही हूँ, तो यहाँ पर मैंने टाका छोटा करके यहाँ पर सिलाई कर लेनी है। ध्यान ये रखना है आपको कि दोनों तरफ से देखिए जैसे हाथों से मैं इस कपड़े को फैला रही हूँ दोनों साइड्स को, उस तरह से आपको फैलाना है, नहीं तो इसमें कोई झोल आ जाएगा। नज़दीक से आप देख लीजिए, थोड़ा कोशिश की है मैंने दिखाने की, शायद आपको वीडियो में कम नज़र आए, बट पूरी कोशिश की है मैंने आपके साथ में अच्छे से दिखाने की। तो इस तरह से देखिए पूरा फैलाते जाना है।
कपड़े को ध्यान रखना है, नीचे से पूरा फैलाना है हाथों से और इस तरह से हमने यहाँ पर स्टिचिंग कर लेनी है। तो ये देखिए, अच्छे से फैलाना है दोनों हाथों से फैलाते हुए। ध्यान रखना है आपको कि दोनों हाथों से इसको इकसार करते जाएँ, तब हम सिलाई लगाएँ, नहीं तो इसमें कोई झोल या सिलाई ऊँची नीची हो सकती है। तो इस तरह से अगर आप स्टिचिंग कर लेते हैं तो ये जो स्लिट है आपकी बिल्कुल बराबर आएगी और फिनिशिंग के साथ में आएगी। रिज़ल्ट अभी आपके साथ में शेयर किया जाएगा, वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो इस तरह से यहाँ पर देखिए मार्किंग थी हमारी, यहाँ से हमने वापस पलट लिया है इसको और यहाँ से हम वापस स्टार्टिंग पॉइंट जहाँ से हमने शुरू किया था वहीं उसी के पास चले जाएँगे। तो यहाँ से हमने मोड़ लेना है देखिए सिलाई को और यहाँ पर हमने दूसरी साइड को फोल्ड करते हुए आ जाना है और जितने भी एक्स्ट्रा धागे हैं उसको साथ साथ कट कर लेना है ताकि फिनिशिंग आए। और इस तरह से देखिए पूरा नीचे तक हमने इसको फोल्ड कर लेना है। तो देखिए ये हमने स्टिचिंग कर ली है, इस तरह से ये फोल्ड होगी। तो जो हमने यहाँ पर कच्ची स्टिचिंग की थी उसको हमने उधेड़ लेना है, क्योंकि बड़ा टाका होता है तो ये इजीली आराम से उधड़ जाता है। ये देखिए बड़े आराम से इसकी स्टिचिंग निकल जाती है और ये स्लिट हमारी रेडी हो चुकी है। इसी तरह से हमने दूसरी साइड को भी रेडी कर लेना है। अब मैं आपको दिखा देती हूँ कि किस तरह से इसमें लुक आता है, फिनिशिंग आती है। तो देखिए मैं बिछा करके आपको दिखा रही हूँ, दोनों साइड मैंने रेडी कर ली हैं और दोनों एकदम इकसार हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि आगे का पल्ला बड़ा या पीछे का पल्ला बड़ा या छोटा हो जाता है, तो इस तरह से अगर आप करेंगे तो आपकी स्लिट एकदम बराबर आएगी और फिनिशिंग के साथ आएगी। तो बिगनर्स के लिए ये ट्रिक बहुत ही काम की है, इसीलिए ये स्लिट को फोल्ड करने का पूरा मेथड मैंने आपके साथ में शेयर किया है ताकि आप भी फिनिशिंग के साथ में अपनी कुर्ती को रेडी कर पाएँ और बिना किसी दिक्कत के। तो इस तरह से देख लीजिए फाइनल लुक मैं बार-बार आपको दिखा रही हूँ कितनी फिनिशिंग के साथ में ये हमारी स्लिट कंप्लीट हो जाती है, फोल्ड हो जाती है। तो अगर आपको तुरपाई करनी है तो इसमें कच्ची सिलाई लगा लेनी है और क्योंकि यहाँ पर मेरे को तुरपाई नहीं करनी है मैंने इसलिए पक्का टाका ही यहाँ पर लगाया है। चॉइस आपकी है कि आप तुरपाई करना चाहते हैं या पक्की स्टिचिंग करना चाहते हैं। दोनों तरफ से देखिए फोल्ड करने के बाद भी आप देखेंगे कि दोनों साइड्स की स्लिट हमारी बिल्कुल बराबर बैठती है, कोई भी साइड छोटी या बड़ी नहीं होती है और फिनिशिंग इसमें बनी रहती है। इस तरह से देख लीजिए चारों तरफ से मैंने आपको दिखा दिया है कि इस तरह से इसमें लुक आता है। तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching. जल्द ही मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।